नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav आज अपने vidhan sabha क्षेत्र राघोपुर भ्रमण करने के लिए गए हैं। दरअसल जब भी बारिश का मौसम आता है तो राघोपुर का इलाका पूरी तरीके से डूब जाता है, रास्ता ठप हो जाता है, रास्ता नाव से रह जाता है। जो भी लोग आते जाते हैं वो नाव का सहारा लेते हैं। tejashwi yadav भी आज अपने vidhan sabha क्षेत्र भ्रमण करने के लिए पहुंचे हैं। जरा देखिए किस तरीके से कहाँ बैठे हुए हैं tejashwi yadav, नेता प्रतिपक्ष हैं और नाव पर बैठकर जा रहे हैं अपने vidhan sabha क्षेत्र में। दरअसल राघोपुर दियारा इलाका में पड़ता है और जब भी बारिश का मौसम आता है तो वो इलाका हमेशा डूबता है। bihar के कई ऐसे इलाके हैं जहां अगर भारी बारिश हो या हल्की भी बारिश हो तो वो इलाका डूब जाता है। उसका कोई इलाज अब तक सरकार के द्वारा नहीं कराया गया है। हालांकि, अ, सीमांचल का भी इलाका जो है वो इसी तरीके से डूबा हुआ नजर आता है। कई तस्वीरें आपने देखी है कल किस प्रकार से 15 अगस्त, अ, का वो तस्वीर था और झंडे फहरा रहे थे लोग और जो बच्चे थे वो पानी में थे। तो ऐसी तस्वीरें आती रहती है। और आज tejashwi yadav जो है वो अपने vidhan sabha क्षेत्र जब पहुंचे तो नाव पर बैठकर भ्रमण करने के लिए राघोपुर गए हैं। ये तस्वीर जो आप देख रहे हैं, इस ये एक नाव है और नाव पर नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav, साथ ही साथ rjd के पूर्व विधायक और मुख्य प्रवक्ता शक्ति सिंह यादव नजर आ रहे हैं उनके साथ, और पार्टी के, अ, साथ ही साथ tejashwi yadav के जितने सिक्योरिटी गार्ड्स हैं वे तमाम लोग वहां पर मौजूद हैं। और जो तस्वीरें हम दिखा रहे हैं ये राघोपुर जाने के क्रम में जब tejashwi yadav नाव पार कर रहे थे, नाव से पार कर रहे थे, उस वक्त की ये तस्वीर है। लगातार हर बार जब भी बारिश का मौसम होता है तो tejashwi yadav, अ, जाते हैं राघोपुर और वहां पर, अ, जाने का इलाका कहा जाए कि जाने के लिए रास्ता नहीं है, अ, ना सड़क है, सिर्फ और सिर्फ नाव का ही सहारा लेते हैं लोग। और बीच में जो त-, अ, कहा जाए कि जो दिन रहते हैं उसमें चचरी पुल का इस्तेमाल किया जाता है, चचरी पुल बनाया जाता है और उसी से लोग आते हैं और जाते हैं। लेकिन अभी का जो मौसम है और जो बारिश का, अ, मौसम है और उससे में वहाँ पर लोगों को आने जाने में काफ़ी मुशक्क़त का सामना करना पड़ता है। और ऐसे में तस्वीरें आप हम आपको दिखा रहे हैं जब राघोपुर जा रहे हैं tejashwi yadav अपने vidhan sabha क्षेत्र भ्रमण करने के लिए तो नाव पर बैठे हुए नजर आ रहे हैं। नाव पर बैठकर नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav जो है वो अपने क्षेत्र जा रहे हैं और वहां पर लगातार कटाव की भी स्थिति है तो वो तमाम चीजों का मुआयना भी करेंगे और तस्वीरें भी हम आप तक अपडेट कर रहे हैं। tejashwi yadav अपने vidhan sabha क्षेत्र राघोपुर पहुंचे हैं और वहां पर नाव से वो वहां पहुंचे हैं।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।